हेलो फ्रेंड्स, जय हिंद friends, myself Dr Sunil Tanvar, consultant ENT and rhinoplasty surgeon. दोस्तों, आज का जो वीडियो है स्पेशली मेरे जो आर्मी एस्पिरेंट जो पर्सन हैं, जो कैंडिडेट्स हैं, उनके लिए है। आज हम जानेंगे, डिस्कस करेंगे टेम्पेनोस्क्लेरोसिस, that means सफ़ेद दाग जो कान के पर्दे में होता है। दोस्तों, बहुत बार कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जो अमूमन आपको प्रॉब्लम नहीं करती हैं, बट जो है आपको कैरियर में कई बार प्रॉब्लम कर देते हैं। दोस्तों, बट वीडियो में आगे बढ़ने से पहले दिए गए बेल आइकॉन को प्रेस करना ना भूलें एंड यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, जिससे ऐसे अनेक ईएनटी की हेल्थ रिलेटेड वीडियोस आपको टाइम टाइम पे मिलते रहेंगे, नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। सो दोस्तों, टेम्पेनोस्क्लेरोसिस सबसे पहले हम जानेंगे क्या है सफ़ेद दाग। दोस्तों, गॉड ने हमारा जो ईयर बनाया है, वो ईयर जो है उसके तीन पार्ट होते हैं, आउटर ईयर, मिडल ईयर और इनर ईयर। दोस्तों, जो हमारा आउटर ईयर है, जो हमारा बाह्य कान है और जो हमारा जो मिडिल ईयर है, उसके बीच में दोस्तों एक पार्टीशन होता है, that we call the ear drum, tympanic membrane, कान का पर्दा। ये दोस्तों उसके बहुत सारे नाम हैं। एंड ये जो हमारा कान का जो पर्दा है, ये ये सपोज ये आउटर ईयर है, ये मिडिल ईयर है, तो ये जो कान का पर्दा है दोस्तों, उसमें आउटसाइड और इनसाइड एक लेयर है और बीच में एक अंदर मसल लेयर होती है। ऐसे तीन लेयर करके तीन जो तह है उसमें हमारा कान का पर्दा बना हुआ होता है। अच्छा दोस्तों, इसमें क्या होता है कि बहुत बार क्या होता है कि जो हमारी जो मिड जो लेयर है उसमें कैल्शियम डिपोजिशन होके एंड जो है जगह जगह वहाँ पे कैल्शियम जमा हो जाता है और वो जो हम उसको बोलते हैं वो टेम्पेनोस्क्लेरोसिस दोस्तों उसको बोलते हैं। तो दोस्तों, ये जो टेम्पेनोस्क्लेरोसिस है, इसकी वजह से अगर हमें देखा जाए रूटीन लाइफ में पेशेंट को कोई प्रॉब्लम नहीं होता। अगर आपके ईयर ड्रम में टेम्पेनोस्क्लेरोसिस है तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, बट अगर आप आर्मी एस्पिरेंट हैं तो दोस्तों जब वहाँ पे इसके कारण आपको एक रेफर पॉइंट मिल जाता है, तो दोस्तों ये है टेम्पेनोस्क्लेरोसिस और सफ़ेद दाग इन टेम्पेनिक। बहुत बार क्या है, एक होता है, बहुत बार ये मल्टीपल भी होते हैं और यूजुअली कई बार ये जो सफ़ेद दाग है वो कान के पर्दे में छेद होता है, उसके कारण भी जो है उस छेद की जो बचा हुआ कान का जो हमारा पर्दा है वहाँ पे भी ये सफ़ेद दाग पाया जाता है। सो दोस्तों, इसका जो मैनेजमेंट है, इसका ट्रीटमेंट है, जिसके कारण इसको जो रेफ़र कर दिया दोस्तों, इसकी जो सर्जरी है वो अमूमन जो है वो एक पार्टिकुलरली जो आर्मी एस्पिरेंट के लिए वो एंडोस्कोपिक टेक्निक से इसको किया जाता है, जिसमें जो हमारी जो कान के पर्दे की जो लेयर है उसको स्प्लिट करके और इसको निकाल दिया जाता है। और वहाँ पे क्या है, हमारे जो कान की जो पर्दा जो है वो एक यहाँ मसल होती है, उस मसल से एक फेशिया लेके और उस फेशिया को वहाँ पे जो है लगा दिया जाता है। और एंडोस्कोपिक टेक्निक से ये पूरी प्रक्रिया जिसमें बाहर से कहीं कोई जो आपको स्कार या इंसिजन ऐसा नहीं लगता है। सो दोस्तों, बेसिकली जो है आपको जो हमारा जो मोटो है आर्मी में, जो आपका जो मेडिकल जो आपका पॉइंट जो दिया गया है वो हम जो है इस तरीके से जो है endoscopic correction of this tympanosclerosis और सफ़ेद दाग से हम उसको तोड़ सकते हैं और आगे जो है आपको आपको मेडिकल में आपको जो है वो प्रॉब्लम नहीं आएगी। सो दोस्तों, मोस्ट इम्पोर्टेंट चीज़ कि जैसे आप जब भी आप मेडिकल के लिए आप जाते हैं उससे पहले उससे पहले ईएनटी स्क्रीनिंग जो है या आप एंडोस्कोपी की सहायता से इसको एग्जामिनेशन करके अगर आपको पता लग जाता है तो समय रहते आप उसका इलाज करा सकते हैं। पर दोस्तों ऐसा है, इलाज कराने के तुरंत बाद आप मेडिकल पे नहीं जा सकते। एटलीस्ट 20 से 25 दिन के बाद आप रूटीन आप मेडिकल आप दे सकते हैं। उसके बाद आप दौड़ लगा सकते हैं, अपना एक्सरसाइज कर सकते हैं, सब कुछ अपना वर्क कर सकते हैं। So I hope this information is useful for you and you can share this information to your family and friends and colleagues and other army aspirant just to create awareness about the uh, safed daag problem for army aspirant especially. And if you have any query, uh, आपके दिमाग में और कोई क्वेरी है, you can you can ask on my comment box and I explain about that. And thank you.